कॉलिज दोस्तो इस शांदार अपॉर्चुनिटी को समझने का मौका मिला जब मैं अपनी पढ़ाई कर रहा था डैली उनिवर्सटी के नामी जाने इमाने कॉलिज से रामजस कॉलिज से दोस्तो मेरे पास वेस्टी से पहले मैं हमेशा बताता हूं दो अप्शन थे जिंदगी को भुजर बसर करने के लिए पैसा कमाने के लिए आगे बढ़ने के लिए मेरे पास दो ऑप्शन थे वेस्टीज के इलावा भी पहला दोस्तो मैं पढ़ाई में अच्छा था तो मैं किसी जॉब मिल जा सकता था, मुझे इतना विश्वास था, मैं किसी भी एक्जाम में बैठता, मैं उस एक्जाम को crack कर देता, दूसरा, दोस्तों मेरे पास option था, जो मेरे फादर का well settled business, जहाँ पर मुझे कुछ करने की जरुरत नहीं थी, और मैं महां से भी पैसा कमा सकता था, पर इन दोनों चीज़ों को मैंने side में रखा and I chose vestige, मैंने vestige को चुना, क्यूं? job में जा सकता था, father के business में जा सकता था, पर मैंने उस काम को चुना, जिसका मेरे पास अनुभब नहीं था, और अगर मैं गलती से उस काम में फेल हो जाता, अगर मैं गलती से vestige में फेल हो जाता, तो जिन्दगी भर मुझे ताने सुनने पर दो, पर उन दोनों चीज़ों को side रखे मैंने vestige को क्यूं चुना, दोस्तों पहली एक चीज, मैं इतना जानता हूँ, पिंजडा लोहे का हो, या सोने का हो, पिंजडा पिंजडा हो जाए, जॉब जॉब होती है, आज इंडिया में हर साल 80 लाग से ज़ादा engineers और graduates निकलते हैं, और 80% लोगों की नौकरी नहीं लगती, और जिनकी लगती है, बड़ी जोर की लगती है, आज आप देख लो न, मार्किट की क्या कंडिशन, TCS, IBM, Infosys जैसी कंपनी अभी जॉब लेटर देती है, वेकेंसी होती है, तो प्लेस्मेंट मिलती है, वेकेंसी होती है, नहीं तो वो forward उतर है, आज आप मार्किट की condition खुद देख सकते हैं, ठीक, second option, my dear friend, जो मेरे फादर का business, क्या मैं कहूंगा, हाँ, शायद उन्होंने पैसा कमाया, बट येस, सुकून नहीं कमाया, अजादी नहीं कमाई, freedom नहीं आएं उनके पास, 16 साल की उमर से वो काम कर रहे हैं, 16 साल की उमर से गाउं से डेली आए, business करने के लिए, और 16 साल की उमर से आज 65 साल की उमर है, लगबग 50 साल हो गए, दोस्तों काम करते करते, और आज भी अगर factory नहीं कोलेंगे, तो पैसा नहीं आएगा, आज भी अगर काम नहीं करेंगे, तो पैसा नहीं आएगा तो मैंने वेस्टीज को क्यों जोइन किया क्योंकि जब मैंने वेस्टीज का प्लाइन पहले बार देखा तो मुझे एक चीज समझ में है कि इस प्लाइन में रोयल्टी है इस प्लाइन में फ्यूचर है इस plan में मेरे पास पैसा आ सकता है इस plan में मेरे पास personality development आ सकता है इस plan में मेरे पास security आ सकती है दोस्तों आपके जो भी सपने हैं जो भी success के parameters हैं जो भी हैं आपके जो भी success के parameters हैं जो भी आप सोचते हैं आपको पैसा चाहिए आपको कार चाहिए आपको बंगलो चाहिए आप एक रूफ के अंदर पूरे हो सकते हैं तो उस च्छत का नाम है वेस्टीज The Land of Dreams कहीं आप किसी काम में होंगे तो शायद पैसा मिल जाएगा, समय नहीं होगा Am I right? कहीं पर समय होगा तो पैसा नहीं होगा कहीं समय और पैसा दोनों होगा तो नेम फिर्म नहीं होगा But my dear friend, जहाँ पर you can get any number of things under one roof and that is vestige And that's why you have to do vestige जहाँ पर बहुत सारी चीज़े एक छट के अंदर मिलती है उसे vestige कहते हैं और उसी के लिए मैं vestige को करना है For that purpose I joined vestige आप लोगों से एक सवाल कर रहा हूँ जिन्दगी को गुजर बसर करने के लिए जिन्दगी में अपनी जरूरतों को अपनी ख्वाईशों को पूरा करने के लिए जिन्दगी चलाने के लिए आगे बढ़ाने के लिए कोई तो काम करना पड़ेगा धाई किलो का पेट है आपके पास, मेरे पास भी है, फैमिली, बीवी, बच्चे आपके भी होंगे, हैं, हो भी सकते हैं, मेरे भी होंगे, मेरे भी हैं, राइट, सो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, पैसा कमाने के लिए, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, अब मैं आपसे एक सवाल कर रहा हूँ, अगर मैं आपको अप्शन दू, कि तीन साल महनत करो, तीन से पांस साल ठोकरे खाओ, तीन से पांस साल रगड़ो अपने आप, और ती तीन से पांस साल बाद जिन्दगी में पैसो के लिए काम करने की जरूरत ने पड़ेगी, एक ये लाइफ है आपके पास, दूसरी एक लाइफ है, अभी तीन से पांस साल आप एंजॉय करो, खूब एश करो, और तीन से पांस साल बाद, तीन से पांस साल बाद, मैं डियर सारी जिन्दगी काम करना पड़े, सारी जिन्दगी दोस्तों काम करना पड़े, चौइस आपकी है, पहली लाइफ चाहिए यह दूसरी लाइफ चाहिए, दोस्तो मैंने किसे चुना मैंने पहली लाइफ को चुना मैंने किसे चुना पहली लाइफ कि तीन से पांस साल मैं मेहनत कर लू तीन से पांस साल मैं अपना सब कुछ दे दू पर तीन से पांस साल मुझे सारी जिन्दगी काम नहीं करना rest of my life I want to enjoy का मैं अपनी सारी संदगी की काम करना है। ती साल तक पिदी साल पढ़ा ही कर将 ऌते हैं सलगा उसके बाद कब बच्चे और बच्चों के लिए इंसान करने में लग जाता है थी रिटायर हो जाता है फिर जिंदगी को गर्जाते है men वय्व makes childhood बैट मैं यह लाइब नहीं चालता तो मैंने वेस्टीज को चुना पहली चीज माने आपको पताई मैंने विस्टीज को क्यों चुना ब्राइट कि मुझे क्या जिए था तक मैं तीन साल 3-5 साल कांँकरूं और आने वाले तीस से चालिस साल पैसों के लिए काम ना करना पड़े हैं एंजॉइमेंट के लिए नेम फेम के लिए ठीक है और लोगों के लिए लोगों की लाइफ में पेल्यू एडिशन करने के लिए मैं काम करूं पर पैसों के लिए काम ना करना पड़े तो देट्स अन्मूल रतन हमारे दो अन्मूल रतन परिवार रिष्टेदार और हमारे दोस्त और मैं आपको बता देता हूं खुशकबरी दे देता हूं यह दोनों ही मेरे खिलाफ ते यह दोनों ही मेरे खिलाफ ते